Hello friends, welcome on cook with Andy. आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी सा आलू और मटर की टिक्की। इसे बनाना बहुत आसान है, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे कमेंट करिएगा। इसे बनाने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आए तो मेरे चैनल कुक विद अंडी पे सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन पे क्लिक करें, बेल आइकन पे क्लिक करने से आप सभी को मेरी न्यू रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगी। सबसे पहले हमें पैन को गर्म कर लेना है। इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच तेल। तेल को हम गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने के बाद मैं इसमें डालूँगी जीरा। अब डालेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक। अब डालेंगे फ्रेश ग्रीन पीस। इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा सादा नमक। और अब मिक्स करने के बाद हम इसे तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएँगे। इसे मैं ढक दूँगी। एक मिनट के बाद मैं इसे एक बार मिक्स कर लूँगी। फिर से इसे ढक देंगे और दो मिनट के लिए पका लेंगे। और दो मिनट हो गया। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। तो हम डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें इसे। थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, मिक्स करेंगे। बस इसे हम 30 सेकंड के लिए इसे चलाते हुए पका के फिर हम गैस बंद कर देंगे। 30 सेकंड के लिए हमने इसे चलाते हुए और पका लिया है, तो गैस को अब हम बंद कर देंगे। और अब हम इसे निकाल लेंगे ग्राइंडर जार में और इसे ग्राइंड कर लेंगे। मटर के मिक्सचर को हमने ग्राइंड कर लिया है, तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो अब मैं इसमें डालूंगी एक उबला हुआ आलू, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है, और डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर हमारा बनके तैयार हो गया है। तो थोड़ा सा पोर्शन लेके हम इसे टिक्की का शेप देंगे। छोटा या बड़ा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। इस तरह से और टिक्की बना लेंगे।
आलू मटर की टिक्की बनके तैयार हो गई है तो अब हमें इसे बस फ्राई करना है। तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है मैंने और अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा तेल। तेल को हम गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है तो अब हम इसमें रखेंगे टिकिया। एक मिनट के बाद हम उसे उस तरफ फ्लिप करेंगे और दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे। एक मिनट हो गया, अब हम इसे उस तरफ फ्लिप करेंगे। इस तरफ से भी हम इसे थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने देंगे। टिक्की को हम उस तरफ पलट के एक बार चेक कर लेते हैं। उस तरफ से भी टिक्की हमारी पक गई है तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक पेपर नैपकिन पे निकाल लेंगे। आलू मटर की टिक्की बनके तैयार है। आपने देखा इसे बनाना बहुत आसान था और ये खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इसे सर्व करें तीखी हरी चटनी के साथ या टमाटो केचप या फिर दही के साथ, बहुत ही अच्छा लगता है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे कमेंट करिएगा। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो कुक विद अंडी पे सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you for watching.